दो Concentric Coils हैं, मतलब एक ही सेंटर वाली कॉइल्स हैं जिनका सेंटर एक ही पॉइंट पे है और उनको हमने सेम प्लेन में रखा हुआ है और आपको ये कैलकुलेट करना है कि उनका mutual inductance कितना होगा। देखो मान लो कि ये दो Concentric Coils है, इनका सेंटर है ओ। जो पहली कॉइल है वो ये है, इसकी रेडियस है आर वन, और जो दूसरी कॉइल है उसकी रेडियस है are to. यहाँ पे हम दूसरी कॉइल में करंट फ्लो कर रहे हैं, इसलिए उसका नाम रख दिया आई टू। ये जो दूसरी कॉइल है ना, इसमें हम करंट फ्लो कर रहे हैं और इससे क्या होगा, एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा जो इस पहले वाली कॉइल से भी पास होगा और इसकी वजह से क्या होगा, सेकेंड कॉइल यानी कि ये वाली जो कॉइल है, अगर ये करंट चेंज होगा तो इस कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, जिसकी वजह से पहले कॉइल में एक ईएमएफ इंड्यूस होने लग जाएगा। तो यहाँ पे जो mutual induction वाली फिनोमिना है वो होना स्टार्ट हो जाएगी। आपको ये कैलकुलेट करना है कि इन दोनों Concentric Coils का mutual inductance कितना होगा। तरीका वही रहेगा कैलकुलेट करने का। कैसे कैलकुलेट करना है, सबसे पहले इनमें से एक कॉइल में हमको करंट फ्लो करना है और दूसरी कॉइल, दूसरी कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट करना है, फिर उस मैग्नेटिक फ्लक्स को उस करंट से यानी पहले वाली कॉइल के करंट से डिवाइड कर देना है। अब यहाँ पे देखो ये वाली जो कॉइल है इसमें हम करंट फ्लो कर रहे हैं, तो आपको कौन सी वाली कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा, इस वाली कॉइल से। एक कॉइल में करंट फ्लो करेंगे, है ना। अच्छा, जिस कॉइल में करंट फ्लो किया जाता है उसका एक नाम भी होता है, उसको हम बोलते हैं प्राइमरी कॉइल, और जिसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी कॉइल। तो ये है प्राइमरी, ये है सेकेंडरी। अच्छा, इनमें नंबर ऑफ टर्न्स भी एज्यूम कर लेते हैं। जैसे ये वाली जो पहली कॉइल है इसमें नंबर ऑफ टर्न्स है सपोज करो एन वन, दूसरी जो कॉइल है उसमें नंबर ऑफ टर्न्स है एन टू। समझ में आया क्या? नंबर ऑफ टर्न्स एज्यूम कर लिए। पहले तो ये सोच के बताओ कि ये जो सेकेंड कॉइल है, ये वाली जो कॉइल है, इसमें जैसे ही हम करंट फ्लो करेंगे आई टू, तो उसके सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा होगा वो मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, उसको मैं बी टू लिख रहा हूँ। फॉर्मूला क्या है मैग्नेटिक फील्ड का? इसका फॉर्मूला होता है mu naught N I upon two R. अब क्योंकि इस वाली कॉइल की बात हो रही है जिसकी रेडियस है are to, तो आर की जगह are to आएगा। करंट इसमें है आई टू, तो आई की जगह आई टू लिखेंगे। नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, एन टू, तो एन की जगह एन टू लिख देना है, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड इस पहली कॉइल से भी पास हो रहा होगा, ये पहली कॉइल सेंटर पे ही तो रखी है, तो इससे ये मैग्नेटिक फील्ड पास हो रहा होगा। कौन सी डायरेक्शन में ये मैग्नेटिक फील्ड? देखो ये वाली जो डायरेक्शन है ये करंट की डायरेक्शन है यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज, और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर हम राइट हैंड फिंगर्स को घुमाएंगे तो थंब किधर पॉइंट कर रहा है, आउटवर्ड। इसका मतलब यहाँ पे सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा यहाँ पे, वो कौन सी डायरेक्शन में होगा, आउटवर्ड डायरेक्शन में। डॉट से दिखा देते हैं। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये आउटवर्ड डायरेक्शन में है। अच्छा एक चीज और बताओ कि ये वाले जो कॉइल है, ये जो फर्स्ट कॉइल है, इसका एरिया वेक्टर कौन सी डायरेक्शन में होगा? तो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन कैसे डिसाइड करते हैं? प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड भी आउटवर्ड है और इस कॉयल का एरिया वेक्टर भी आउटवर्ड है, तो दोनों के बीच में एंगल कितना हुआ? जीरो डिग्री। सेम डायरेक्शन में आ गया ना ये। तो यहाँ पे एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड दोनों क्या होंगे? सेम डायरेक्शन में होंगे। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, इस पहली कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट कर लेते हैं। मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है? Phi equals to B dot A. यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कौन सी कॉइल प्रोड्यूस कर रही है? सेकंड कॉइल, जिसका फॉर्मूला है B two equals to mu naught N two I two upon two R two. तो यहाँ पे बी की जगह बी टू लिखना पड़ेगा। और एरिया की कौन सी कॉइल का लेना है, तो कौन सी कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट कर रहे हो? फर्स्ट कॉइल से, तो एरिया आएगा फर्स्ट कॉइल का। और फर्स्ट कॉइल से ही भाई, क्योंकि फर्स्ट कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट कर रहे हो, इसलिए आपको फर्स्ट कॉइल के नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पड़ेंगे। ये फॉर्मूला समझ में आया क्या? आपको फर्स्ट कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट करना है, तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड तो पास हो रहा है बी टू, बाकी नंबर ऑफ टर्न्स और एरिया ये आपको फर्स्ट कॉइल का ही लेना लेना है, क्योंकि फर्स्ट कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट किया जा रहा है। एन वन बी टू की वैल्यू पुट कर देते हैं। देखो ये है mu naught N two I two upon two R two into A one. A one मतलब ये जो पहली कॉइल है इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना होगा, ये पाई आर वन स्क्वायर, ठीक है, इनटू क्या आएगा, कॉस थीटा भी तो आएगा साथ में, कॉस थीटा, थीटा कितना है जीरो डिग्री, क्योंकि यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर वो सेम डायरेक्शन में, तो थीटा कितना रहेगा, जीरो डिग्री रहेगा। तो फाइव वन क्या निकल के आएगा, अरे बोलो, mu naught N one N two pi R one square upon two R two into क्या आएगा, आई टू भी आएगा साथ में, ये वाला कॉस जीरो वन हो गया। तो ये अपने पास आ चुका है फाइव वन। अब आपको कैलकुलेट करना है कि इन दोनों कॉइल्स का mutual inductance कितना होगा, जिसका फॉर्मूला होता है एम इक्वल्स टू, देखो जिस कॉइल में करंट फ्लो करते हैं उसके अलावा जो दूसरी कॉइल है उसका मैग्नेटिक फ्लक्स ऊपर लिखना है, क्योंकि सेकंड कॉइल में करंट फ्लो किया जा रहा है और पहली कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स कैलकुलेट किया जा रहा है, इसलिए phi one upon I two बनेगा इसका फॉर्मूला, ठीक है ना। तो phi one upon I two formula use करके आपको mutual inductance कैलकुलेट कर लेना है। इसको जैसे आप आई टू से डिवाइड करोगे तो आई टू वाली टर्म तो हट जाएगी, आंसर क्या आएगा, mu naught N one N two pi R one square divided by क्या करना है, टू आर वन। ये अपने पास आ गया दो Concentric Coils का mutual inductance, ठीक है। और अगर आपको पूछे, अगर आपको पूछे कि यहाँ पे दो Concentric Coils का जो mutual inductance है वो किन किन चीजों पे डिपेंड करेगा, बता सकते हो क्या? दोनों कॉइल्स पे नंबर ऑफ टर्न्स के ऊपर डिपेंड करेगा mutual inductance, दोनों कॉइल्स की रेडियस के ऊपर डिपेंड करेगा और साथ में मीडियम पे भी डिपेंड करेगा। मान लो कि एक आयरन की रोड ली आपने और उसके ऊपर पहले तो फर्स्ट कॉइल को लपेट दिया और उसके बाद में उसी के ऊपर आपने दूसरी कॉइल को लपेट दिया, तो इस बार मीडियम क्या हो गया, चेंज हो गया inside the inside the coils. तो उस कंडीशन में म्यू नॉट की जगह क्या आ जाएगा, म्यू। फॉर मीडियम क्या लिखना है formula, मीडियम के लिए फॉर्मूला क्या बन जाता है, एम इक्वल्स टू क्या लिखेंगे, म्यू नॉट की जगह म्यू आएगा बस, बाकी सब सेम रहेगा। Mu N one N two pi R one square divided by two R two. आया कि नहीं आया? अरे आया क्या समझ में? क्लियर है एकदम, बहुत ही आसान। तो इस तरीके से आप दो कॉइल्स के लिए भी mutual inductance कैलकुलेट कर सकते हो।